जब सत्ता की ताकत के सामने सवाल कमजोर पड़ जाएं तो आवाज बुलंद करनी पड़ती है। बोल कि लब आजाद हैं तेरे, NewsClick पर मेरे साथ।
बोल के लब आजाद है तेरे, बोल ज़बां अब तक तेरी है।
नमस्कार, बोल के लब आजाद हैं तेरे, और आज बोल में तीन विषय आपके सामने। कर्नाटक और गोवा में इस वक्त जो चल रहा है, क्या यह कहना सही होगा कि भारतीय जनता पार्टी ने भारतीय सियासत को JURASSIC PARK में तब्दील कर दिया है? विषय नंबर दो, आखिर हमारे सेलिब्रिटीज, हमारे फिल्म स्टार्स राष्ट्रवाद का इतना गलत इस्तेमाल क्यों करते हैं? और विषय नंबर तीन, एक ब्राह्मण लड़की ने शादी की एक दलित लड़की से। लड़की का पिता राजनेता है, एक दबंग MLA है और अब उनकी जान को खतरा है। योगी जी, बचा लीजिए इस दंपत्ति को। तो तीन विषय आज हमारे सामने। और जैसे कि मैंने कहा कि क्या भारतीय सियासत को भारतीय जनता पार्टी ने JURASSIC PARK में तब्दील कर दिया है। मैं JURASSIC PARK क्यों कह रहा हूं मैं आपको बताऊंगा। उससे पहले गोवा और कर्नाटक में क्या हुआ दोस्तों, सिलसिलेवार तरीके से मैं आपको बताना चाहता हूं। दोस्तों, गोवा में एक जमाने में CONGRESS के 17 एमएलए थे 40 विधायकों की विधानसभा में। CONGRESS मेजॉरिटी में थी, कायदे से CONGRESS को बनाना चाहिए था सरकार गोवा में, मगर BJP ने क्या किया, दमखम का इस्तेमाल करके, एक फ्रेंडली गवर्नर का इस्तेमाल करके सत्ता में वो आसीन हो गए। मगर बात वहां नहीं रुकी। पिछले कुछ दिनों में क्या हुआ दोस्तों, जो बचे हुए 15 एमएलएज में से 10 जो हैं वो शामिल हो गए BJP में, यानी कि यहां पर एंटी डिफेक्शन लॉ लागू नहीं हो सकता। अगर आप ये कहेंगे कि भाई वो इसलिए शामिल हो गए क्योंकि वो नाराज थे या वो असंतुष्ट थे CONGRESS के अंदर, ऐसा कुछ नहीं है दोस्तों। इस पर गौर कीजिए। पणजी, जहां से मनोहर पर्रिकर 25 सालों से जीतते रहे हैं, वहां पर ए मोनसेरात जो हैं ये जीत जाते हैं हाल ही में। अब वो शामिल हो जाते हैं, कहां जाके, BJP में शामिल हो जाते हैं। यही नहीं दोस्तों, ये जो 10 एमएलएज हैं अब वो दिल्ली का रुख कर रहे हैं। किनसे मिलने? अमित शाह से मिलने। और जो लीडर ऑफ ऑपोजिशन थे उनके नेतृत्व में, यानी कि जो शख्स CONGRESS का चेहरा था विधानसभा में, उनके नेतृत्व में जो हैं वो अब मुलाकात कर रहे हैं और शामिल हो रहे हैं BJP में। और यही नहीं, मुख्यमंत्री साहब ने बाकायदा कैबिनेट रीशफल किया है, यानी कि जो 10 लोग शामिल हुए हैं इन सबको मंत्री पद दिया जाएगा। और जो पुराने साथी थे, जिसमें एक रीजनल पार्टी के शख्स को डेप्यूटी सीएम बनाया गया था, उन्हें किनारा कर दिया गया है। क्योंकि देखिए, अब दो या तीन विधायकों से कोई मतलब नहीं है, अब तो उनके पास पूरे दस विधायकों का चंक आ गया है। तो यह हाल तो गोवा का है। अब कर्नाटक में क्या हो रहा है, मुझे आपको बताने की जरूरत नहीं है कि BJP नेता येदियुरप्पा खुलेआम कह रहे थे एक वीडियो में, एक ऑडियो रिकॉर्डिंग में कि वो पैसे देकर खरीदना चाहते हैं CONGRESS और JD(S) के एमएलएस को। मुझे आपको बताने की जरूरत नहीं कि क्या हो रहा है इस वक्त मुंबई के पवाई रेनेसांस होटल में। D. K. Shivakumar ये शख्स मुलाकात करने जाता है, उनकी बुकिंग है उस होटल के अंदर, और होटल जो कि एक प्राइवेट पार्टी है उस बुकिंग को कैंसिल कर देती है। क्यों? क्योंकि अदृश्य ताकतें, या मैं स्पष्ट कर दूं, BJP नहीं चाहती कि D. K. Shivakumar, जो कि एक बहुत ही दिग्गज राजनेता हैं, जिन्होंने पिछली बार BJP की सरकार बनने से रोका था कर्नाटक में, वो किसी तरह से होटल के अंदर जाएं और उनकी मुलाकात बागी विधायकों से हो। सुप्रीम कोर्ट ने अपनी तरफ से आदेश दे दिया है कि उन बागी विधायकों को संरक्षण मिले विधानसभा में, स्पीकर से संरक्षण मिले। मगर मैं ये जानना चाहता हूं कि चाहे मीडिया हो चाहे सुप्रीम कोर्ट हो, उन्हें यह नहीं दिखाई दे रहा कि किस तरह का पैसे का खेल इस वक्त चल रहा है, चाहे गोवा हो या कर्नाटक। मैंने कार्यक्रम की शुरुआत में क्या कहा था कि क्या भारतीय जनता पार्टी ने भारतीय सियासत को JURASSIC PARK में तब्दील कर दिया है। दोस्तों, आप जानते हैं कि JURASSIC PARK एक फिल्म है जिसमें करोड़ों सालों से मृत डायनासोर्स को जीवित किया जाता है, एक पार्क के अंदर रखा जाता है और फिर उसके अंदर कुछ ह्यूमंस यानी कि इंसान जाते हैं। इस पूरी फिल्म में डायनासोर्स जो हैं वो आजाद हो जाते हैं और एक-एक करके सारे जो, अ, लोग हैं, इंसान हैं, उन्हें खा जाते हैं। इनमें डायनासोर्स की कोई गलती नहीं है। अहंकार उन इंसानों का था, ओवर कॉन्फिडेंस उन इंसानों का था, जिसके चलते वो डायनासोर्स बेकाबू हो गए। वो डायनासोर्स और वो इंसान जिनके बीच में करोड़ों साल का फर्क था, इन्हें साथ नहीं आना चाहिए था, मगर वैज्ञानिकों ने उन्हें साथ लाया और फिर तबाही। यही हाल दोस्तों हो गया है इस वक्त भारतीय सियासत का। यहां पर हर कोई मजबूत डायनासोर जो है कमजोर डायनासोर या इंसान को खा रहा है और इस पर कुछ नहीं हो रहा है। भारतीय सियासत दोस्तों जंगल राज में तब्दील हो चुकी है। यहां जंगल का कानून चल रहा है जहां हर ताकतवर अपने से कमजोर को कुतर कर चबाकर खाता है। यह अपने आप में बहुत ही दुखद बात है दोस्तों, क्योंकि देखिए अगर जंगल राज ही प्रजातंत्र का दूसरा नाम हो जाएगा तो फिर प्रजातंत्र तो बेमानी है ना, किस बात का लोकतंत्र बताइए? यानी कि आज की तारीख में जिस पॉलिटिकल पार्टी के हाथ में ताकत है, सत्ता है, उसे कोई नहीं रोक सकता। वो जो मर्जी करे और उसे कोई नहीं रोक सकता, क्योंकि हम जानते हैं कि मीडिया का क्या हाल है। मीडिया सवाल नहीं करेगा। एक जमाने में जब CONGRESS अपनी ताकत का बेजा इस्तेमाल करती थी, तब मीडिया उनसे सवाल करता था, जो एक जमाने में उन्होंने झारखंड में किया था, जो बूटा सिंह का किरदार था, या उत्तर प्रदेश के अंदर उमेश भंडारी का किरदार था, राज्यपाल रमेश भंडारी का। ये तमाम चीजें हो रही हैं और मीडिया की तरफ से, भूल जाइए टेलीविजन, टीवी मीडिया तो नतमस्तक है, बड़े-बड़े अखबार जिनकी रीढ़ हुआ करती थी, जिन्होंने आपातकाल के वक्त मिसाल कायम की थी, आज वो भी खामोश हैं। मैं आपसे पूछना चाहता हूं, यह जंगल राज नहीं है तो क्या है? यह JURASSIC PARK नहीं है तो आखिर क्या है? और अब मैं बात करना चाहूंगा आज के दूसरे विषय, कंगना रनावत। कंगना रनावत वाले मुद्दे को उठाने की जरूरत इसलिए है दोस्तों, क्योंकि हमारे सेलिब्रिटीज अब हर मुद्दे पर राष्ट्रवाद का इस्तेमाल करते हैं। चाहे आप चड्डी बेच रहे हो, सीमेंट बेच रहे हो, आप यहां पर भी राष्ट्रवाद और सैनिकों को ले आते हैं। अक्षय कुमार, अनुपम खेर, यहां पर भी वो राष्ट्रवाद का इस्तेमाल कर देते हैं। हालांकि अक्षय कुमार हमें ये नहीं बताते कि आखिर उन्होंने कैनेडियन सिटीजनशिप क्यों ली, बताइए आखिर वो क्यों वोट नहीं दे पाते हैं भारत में, ऐसी क्या नाराजगी उन्हें, मगर राष्ट्रवाद के सबसे बड़े एम्बेसडर हैं। अब इनकी बात करते हैं, कंगना रनावत, बेहतरीन अभिनेत्री और यकीन मानिए क्वीन और फैशन जैसी फिल्में देखने के बाद मैं भी उनका फैन हूं। हूं इसलिए कह रहा हूं दोस्तों क्योंकि मैं आपकी सियासी सोच और आपके अभिनय को अलग रखता हूं और मुझे आपकी सियासी सोच पे भी प्रॉब्लम नहीं है। सबसे पहले आप एक वीडियो देखिए, जस्टिन राव नाम के एक फिल्मी पत्रकार इनसे साधारण सवाल कर रहे हैं और आप देखिए किस तरह की बदतमीजी कंगना इनके साथ कर रही हैं, आप खुद देखिए।
Kangana and Raj, Justin here from PTI towards your left here. Hi, hi. Uh,
Justin, तुम तो हमारे दुश्मन बन गए यार, बड़ी घटिया बातें लिख रहे हो।
अरे नहीं ऐसा ऐसा है, सच लिखता हूँ यार कंगना।
हाँ, कितने, कितनी ज्यादा गंदी गंदी बातें लिख रहे हो, इतना गंदा सोचते कैसे हो?
Kangana, I don't think it's fair to say that.
No, but is it fair for you to write stuff like that?
Like what? Like what? Since you mentioned. No, Kangana, I, I really mean to ask. It's not fair for you to sit on that podium and
You are bashing my film Manikarnika.
I,
Have I done, have I done a mistake by making a film on a, you are calling me a jingoistic woman who's making a film on NATIONALISM.
I, Kangana, I, Kangana, if I, Kangana, if I, if I may, with your permission, I did not even tweet anything about Manikarnika.
Is it my mistake to make a film on a...
So, And I and I respect and I and I, I, I don't know, this is not the right way, Kangana.
I will send you. Yeah, of course. You have been.
You cannot intimidate a journalist because you are at the power position here.
देखा आपने? इसके बाद क्या हुआ, कंगना की जो मैनेजर थी रंगोली, जो उनकी बहन भी है, ये शख्स, उन्होंने जिस तरह की बदतमीजी का इस्तेमाल किया उन तमाम पत्रकारों के साथ जो कंगना के बिहेवियर को लेकर सवाल कर रहे थे। मुझे खुशी इस बात की कि मुंबई के जो एंटरटेनमेंट जर्नलिस्ट हैं उन्होंने यह फैसला लिया है कि कंगना रनावत को बैन किया जाएगा, उन पर पाबंदी लगाई जाएगी जिस तरह की उन्होंने बदतमीजी की। कम से कम इनमें रीढ़ तो है। मगर बात मैं रंगोली की कर रहा था। रंगोली कहती हैं कि चूंकि कंगना रनावत BJP की समर्थक हैं, राष्ट्रवादी हैं, इसलिए मीडिया को उनसे प्रॉब्लम है। मैंने तो आपको बहुत ही सभ्य भाषा में बताया है। आप इनके ट्विटर टाइमलाइन पर जाइए, ये ट्वीट्स देखिए, जिस तरह के आप शब्दों का इस्तेमाल किया है वो शर्मनाक है। मगर अगर आपको लग रहा था कि रंगोली का कोई रिकॉर्ड नहीं तोड़ सकता तो आप गलत हैं। उसके बाद एक मैसेज खुद कंगना रनावत ने जारी किया। कंगना ने अपने इस वीडियो में दो शब्दों का इस्तेमाल किया, चिंदी चोर, दसवीं फेल पत्रकार। सुनिए,
जो दीमक की तरह जो एक सेक्शन मीडिया का है जो हमारे देश में दीमक की तरह लगा हुआ है और उसको धीरे धीरे करके उसकी गरिमा को, उसके स्मिता को, देश की इंटेग्रिटी को, देश की एकता को आए दिन अटैक करता रहता है, आए दिन इन इनके जो भी है झूठी अफवाहें फैलाते रहते हैं, अपने गंदे भद्दे विचार, देशद्रोहिता के जो विचार हैं वो ओपनली सबके सामने रखते हैं और इनके खिलाफ हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में किसी भी तरह का कोई भी ना पेनल्टी है और ना ही कोई सजा है। आप तो इस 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 चीज से मुझे बहुत ही ज्यादा ठेस लगी और मैंने अपने आप में ही ये डिसाइड कर लिया कि ये जो दोगली मीडिया है, ये जो बिकाऊ मीडिया है, जो खुद को लिबरल कहती है, सेक्युलर कहती है और कुछ नहीं है, दसवीं फेल भी नहीं है ये लोग, ये लोग सूडो लिबरल हैं और ये लोग बिल्कुल भी सेक्युलर नहीं है। अगर ये सेक्युलर होते तो हमेशा धार्मिक चीजों को लेके देश की एकता पर हमेशा प्रहार नहीं करते। ऐसे ही एक चिंदी से जर्नलिस्ट को मैं एक दो दिन पहले एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में मिली।
और यहां पर भी आप देख रहे हैं राष्ट्रवाद का इस्तेमाल हो रहा है, जबकि आपसे सीधे सरल सवाल किए जा रहे हैं जिनका जवाब बेशक आपके पास नहीं है, इसलिए आप एक बार फिर राष्ट्रवाद की बैसाखी का इस्तेमाल कर रहे हैं, या फिर इस बात का इस्तेमाल कर रहे हैं कि मैं तो BJP की सपोर्टर हूं इसलिए मुझे टारगेट किया जा रहा है। आपको कौन टारगेट कर सकता है मोहतरमा? और खासकर भारतीय जनता पार्टी की सपोर्टर होकर तो कोई नहीं कर सकता।
क्योंकि आज की तारीख में मीडिया ने घुटने टेक दिए हैं। मीडिया तो यह तक कहता है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी दिलवाएँगे वर्ल्ड कप। ये पोस्टर याद है आपको? यानी कि प्रधानमंत्री मोदी का इससे ज्यादा मजाक नहीं उड़ाया जा सकता, उनकी तौहीन नहीं की जा सकती है। जो BJP सपोर्टर्स या मोदी भक्त नहीं समझ रहे हैं कि मीडिया जब इस तरह की हरकत करता है तो इसका नुकसान किसी और को नहीं, प्रधानमंत्री की छवि को होता है। क्योंकि फाइनल तक में हम नहीं पहुँचे हैं, सेमीफाइनल में हमें न्यूजीलैंड के हाथों हार का सामना करना पड़ रहा है। मैं बात आपसे राष्ट्रवाद की कर रहा था, छद्म राष्ट्रवाद की कर रहा था। दोस्तों, आपको अंदाजा नहीं है, कंगना रनावत जैसे लोग या अक्षय कुमार जैसे लोग या अनुपम खेर, अशोक पंडित, विवेक अग्निहोत्री जैसे लोग, इन तमाम फर्जी राष्ट्रवादियों के चलते जो नुकसान हम राष्ट्रवाद को पहुँचा रहे हैं, और BJP और प्रधानमंत्री भी समझे जो नुकसान ये आपके ब्रांड को पहुँचा रहे हैं, ये कोई नहीं पहुँचा रहा है। कल को कोई भी गुनाह ये लोग करेंगे, ये लोग राष्ट्रवाद का सहारा लेंगे, ये लोग आपका सहारा लेंगे। कोई जवाब है आपके पास इसका? बोल में अब बारी है हमारे आज के तीसरे विषय की। ये लड़की है साक्षी मिश्रा, एक ब्राह्मण लड़की। ये बेटी है एक बरेली से एक विधायक, पप्पू भरतौल इनका नाम है, RAJEsh मिश्रा। और इसने गुनाह यह किया कि इसने एक दलित लड़के से शादी कर ली। दोस्तों, उसके बाद से इन दोनों की जिंदगी नर्क बना दी गई है। ये लोग दर दर भटक रहे हैं, इन्हें जान से मारने की कोशिश की जा रही है। सबसे पहले आप इनकी गुहार सुनिए, सबसे पहले सुनिए साक्षी क्या कह रही हैं।
पापा और विक्की, पापा बोले तो माननीय विधायक पप्पू भरतौल जी और विक्की भरतौल जी, प्लीज़ अब मान जाओ और शांति से जियो और रहने दो, क्योंकि मैंने सच में शादी कर ली है। ये सिंदूर मैंने फैशन में नहीं लगा रखा है, ये शादी कर ली है इसलिए लगा रखा है। और पापा आपने जो अपने <laughs> भेज रखे हैं ना मेरे पीछे, जस्ट लाइक राजीव राणा, उसको बताओ अगर मेरे सर के ऊपर से पानी चला गया तो उसका पूरा खानदान जेल में हो गया, मैं होगा, मैं परेशान हो चुकी हूँ। मतलब इतना घूम घूम के हम परेशान हो चुके हैं और मेरी हमारी जान को खतरा है। और एक बात कहना चाहूँगी विक्की और पापा कि अभी और उसके रिलेटिव्स को परेशान करना बंद कर दो, क्योंकि उन लोगों की कोई गलती नहीं है, जो कुछ किया है मैंने और अभी ने किया है। और अब शांति से जियो और राजनीति करो। मैं खुश रहना चाहती हूँ और आज़ाद रहना चाहती हूँ। और मैं इस वीडियो के थ्रू एक बात कहना चाहूँगी, इन फ्यूचर अगर मुझे और अभी और अभी के फैमिली के किसी भी मेंबर को कभी कुछ होता है तो उसके जिम्मेदार मेरे पापा विक्की भरतौल और राजीव राणा होंगे।
दोस्तों, इसी वीडियो में साक्षी और उनके जो पति हैं वो भी एक अपील करते हैं, वो भी मैं चाहता हूँ आप सुने।
ख्याल रखें। और दूसरी बात यह है कि जो लोग पीछे लगे हुए हैं, काफ़ी लोग आए हुए हैं,
स्पेशली मेरे पापा के फ्रेंड्स जस्ट लाइक राजीव कोई है और उनके साथ भी लोग हैं बहुत सारे, काफ़ी लोग।
काफ़ी लोग थे ना उस दिन।
हाँ।
हम लोग जहाँ रुके हुए थे होटल में, वहाँ पे वो लोग मॉर्निंग में आ गए और वो तो हमें मौका मिल गया कि हम लोग वहाँ से निकल गए, क्योंकि वो लोग, उन लोग का पूरा प्लान है हमें मारने का। वो लोग अपनी इज्जत बचाने के लिए या कुछ भी कह लीजिए, क्योंकि मैं एक दलित परिवार से हूँ, ये रीज़न है।
आज मेरी अपील है मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ से। मैंने यह मुद्दा ट्विटर पर उठाया है, मगर उत्तर प्रदेश पुलिस ने इसका कोई जवाब नहीं दिया, एक भी जवाब नहीं दिया। आपकी तरफ से योगी आदित्यनाथ कोई जवाब नहीं आया। मैं नहीं जानता हूं आप कब जागेंगे। आप कह तो रहे हैं कि साहब हम उन्हें सुरक्षा देंगे, आपके जो स्थानीय पुलिसकर्मी हैं वो कह रहे हैं कि हम उन्हें सुरक्षा देंगे, मगर हम नहीं जानते वो कहां हैं। यह अपने आप में इतना हास्यास्पद तर्क है कि यूपी पुलिस नहीं जानती कि ये दोनों कहां हैं। प्यार करना कोई गुनाह नहीं है दोस्तों। आर्टिकल 15 जो फिल्म आई थी उसने यही मुद्दा उठाया था कि इस देश के अंदर जातियों का क्या हाल है, दलितों के साथ जो अत्याचार होता है उसको लेके पूरे तंत्र का रवैया क्या होता है, पूरी व्यवस्था किस तरह से चरमरा जाती है जब न्याय की बात आती है। यह मुद्दा अपने आप में उसी चीज को, उसी चीज को सही साबित कर रहा है। मगर मेरी बहस इस मुद्दे पर जाति व्यवस्था को लेकर नहीं है। मेरी गुहार, मेरी अपील दो प्यार करने वाले को लेकर है। बचा लीजिए साक्षी को और बचा लीजिए इनको भी, क्योंकि यह अपने आप में बहुत बड़ी त्रासदी होगी दोस्तों अगर इन्हें कुछ भी हुआ। भूल जाइए यूपी सरकार या यूपी पुलिस, हम बतौर सभ्य समाज खुद को माफ नहीं कर पाएंगे अगर इनके साथ कुछ हुआ तो। तो बोल के लब आजाद हैं। मैं बस इतना ही। मेरी आप सबसे अपील कि इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचाएं और न्यूज क्लिक को सब्सक्राइब करें। अभिसार शर्मा को दीजिए इजाजत। नमस्कार।